ऐसी छह बड़ी गलतियां जो हम अनजाने में डेली करते हैं और जो हमारे बालों का गिरने का कारण बनती हैं, धीरे धीरे आप गंजेपन की तरफ जाने लगते हैं। उनमें से सबसे पहली आपकी गलती होती है एक्सेसिव हीट का अपने बालों के ऊपर इस्तेमाल करना, जैसे बहुत ज़्यादा गर्म पानी से नहाना या हेयर ड्रायर का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना, हेयर स्ट्रेटनिंग के लिए हेयर स्ट्रेटनिंग मशीन का इस्तेमाल करना जो बहुत हीट देती है, जिससे आपके बालों का जो प्रोटीन है वो वीक हो जाता है और आपके बाल गिरने लगते हैं और आप गंजेपन का शिकार होने लगते हैं। जो दूसरा बड़ा कारण होता है उसमें होता है कि ऐसे शैम्पू और प्रोडक्ट्स यूज़ करना जिनके अंदर सोडियम लॉरेल सल्फेट पाया जाता है। सोडियम लॉरेल सल्फेट आपके बालों को बहुत ज़्यादा नुकसान करता है, हालांकि बहुत सारे शैम्पू में ये केमिकल पाया जाता है, तो आप ऐसे शैम्पू इस्तेमाल ना करें जिनमें सोडियम लॉरेल सल्फेट होता है, अगर आपको अपने बालों को बचा के रखना है। फ्रिक्वेंटली नए नए हेयर प्रोडक्ट्स को चेंज करना है, कभी कोई शैम्पू इस्तेमाल कर लिया, कभी कोई हेयर ऑयल इस्तेमाल कर लिया, कभी कोई हेयर स्ट्रेटनिंग जेल इस्तेमाल कर लिया, तो ये भी आपके बालों को नुकसान करते हैं। और अक्सर आप बहुत देर तक अगर हेयर स्ट्रेटनिंग जेल या इस तरह के केमिकल कंपोजिशन अपने बालों में लगा के रखते हैं तो ये आपके बालों को तेज़ी से गिराते हैं और आपके बालों की जड़ों को कमज़ोर कर देते हैं। तीसरा जो कारण होता है वो होता है कि अपने बालों को बहुत तेज़ी से रगड़ना। अक्सर नहाने के बाद लोग जो वेट हेयर होते हैं अपने टॉवल से बहुत तेज़ी से रगड़ते हैं, इससे भी आपके बालों की जड़ें कमज़ोर होती हैं और बाल जल्दी गिरने लगते हैं। और आप बहुत तेज़ मालिश या मसाज भी ना करें, हार्श मसाज ना करें, ये भी आपके बालों को नुकसान करता है। उसके अलावा अगर आप अपने बालों को बहुत तेज़, बहुत टाइट करके बांधते हैं, आप पोनी टेल करते हैं, अक्सर जो माताएं बहनें अपना चोटी बांधते हैं, अगर वो बहुत तेज़ बहुत टाइट बालों को बांधते हैं तो इससे भी आपके बालों की जड़ें खिंचती हैं, जो हेयर रूट्स को कमज़ोर करती हैं और आपके बाल धीरे धीरे गिरना शुरू हो जाते हैं और फिर ये गंजेपन का या हेयर लॉस का कारण बनते हैं। और उसके अलावा बहुत सारी बीमारियां भी हैं और ख़ास तौर से एंजाइटी का बहुत बड़ा रोल है। अगर आप स्ट्रेस में रहते हैं, आप एंजाइटी में रहते हैं, तब भी ये कारण बनता है आपके बालों का गिरने का, क्योंकि इससे कुछ हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते हैं। और भी उसके अलावा बहुत सारी बीमारियां होती हैं, जैसे हाइपोथायरॉयडिज्म में बाल बहुत तेज़ी से गिरते हैं और कुछ डिफिशिएंसीज भी होती हैं, बीमारियां होती हैं, जैसे आयरन की डिफिशिएंसी, कैल्शियम की डिफिशिएंसी, जिंक की डिफिशिएंसी और विटामिन सी की कमी भी आपके बालों को गिरने में सहायक होती है। तो आप इन आदतों को छोड़ दीजिए और आप अपने बालों को गिरने से बचा सकते हैं। अगली वीडियो में हम फर्दर बताएंगे जिन लोगों को बाल गिरते हैं कि उनको कैसे आप नेचुरली घर पे सिंपली कुछ रेमेडीज से ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, वाइडली शेयर करें और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन भी दबा लें, सो दैट इस तरह के सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय पे मिलते रहें। Thank you.